Hi everyone, exam medicine channel में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे niti aayog और योजना आयोग के बारे में। आज हम समझेंगे कि ये niti aayog क्या है और योजना आयोग क्या है। वर्तमान समय में niti aayog कार्य कर रहा है, योजना आयोग की जगह पर ही niti aayog को लाया गया है। तो चलिए समझते हैं इन दोनों को। देखिए, अगर ये पूछा जाए कि जो niti aayog लाई गई है उसकी घोषणा कब की गई थी और किसने की थी, तो देखिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 15 अगस्त 2014 को लाल किले से, मतलब उन्होंने अपना संबोधन जब किया था तो उसी समय में योजना आयोग के स्थान पर एक नई संस्था लाने की घोषणा की थी। तो सिर्फ अगर ये पूछा जाए कि सिर्फ niti aayog की घोषणा कब की गई थी, तो डेट याद रखेंगे 15 अगस्त 2014 को, ये सन याद रखेंगे। फिर उसके बाद है आपका 1 जनवरी 2015 को मंत्रिमंडल के एक प्रस्ताव के तहत एक नई संस्था जिसे राष्ट्रीय भारत परिवर्तन संस्था के नाम से जाना गया, जिसे हम शॉर्ट में नीति कहते हैं। इसका फुल फॉर्म क्या होता है याद रखेंगे, national institution for transforming India. नीति का फुल फॉर्म भी पूछा जा सकता है, तो फुल फॉर्म भी याद रखेंगे आप। और niti aayog कब बना था, तो 1 जनवरी 2015 को बना था, लेकिन इसकी घोषणा कब की गई थी, तो 15 अगस्त 2014 में ही की गई थी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा। ठीक है, तो जब एक, जब niti aayog 1 जनवरी 2015 को आया तो उसी समय जो योजना आयोग पहले कार्य कर रहा था वो उसी दिन समाप्त हो गया। अगर ये पूछा जाए कि जो योजना आयोग है वो कब समाप्त हुआ था, तो आप बताएंगे कि 1 जनवरी 2015 को जब niti aayog बना उसी दिन उसका समापन हो गया था। आगे हम अभी देखेंगे कि योजना आयोग कब बना था। तो जो योजना आयोग है वो बना था आपका 15 मार्च, 15 मार्च 1950 को बना था। ये कब बना था, तो याद रखेंगे जो योजना आयोग है आपका 15 मार्च 1950 को बनाया गया था। पंडित जवाहरलाल नेहरू के अध्यक्षता में इसको बनाया गया था। ठीक है, जो हमारी पंचवर्षीय योजनाएं हैं, पंचवर्षीय योजनाओं के बारे में आपने सुना होगा। पंचवर्षीय योजनाओं से जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आते हैं वो भी आपको करा दिए जाएंगे। तो जो पंचवर्षीय योजना शुरू की गई थी, तो जो हमारी पहली पंचवर्षीय योजना आई थी वो 1951 से स्टार्ट हुई थी। टोटल 12 पंचवर्षीय योजना आई जो कि 2017 में टोटल समाप्त हो गई थी पूरी पंचवर्षीय योजना। तो जो आपका niti aayog है, यह सिर्फ एक सलाहकारी संस्था, सलाहकारी संस्था का मतलब ये है कि जो ये niti aayog है ये सिर्फ सलाह देती है कि राज्यों को, केंद्र को कौन-कौन से कार्य करने चाहिए, ठीक है। तो ये याद रखेंगे। लेकिन योजना आयोग के लिए ऐसा नहीं था। योजना आयोग जो बनाया गया था उसमें राज्यों की कोई भूमिका नहीं थी, इसी वजह से, और ये पचासों साल पुराना हो चुका था ये योजना, इसलिए इसको नया इसकी जगह पे लाने के लिए ही नई योजना को और सही तरीके से किस तरीके से केंद्र सरकार और राज्य सरकार काम कर सकें, उसके लिए niti aayog का गठन किया गया है। तो सबसे मुख्य इम्पॉर्टेंट बात इसमें यह है कि जो niti aayog आपका है इसमें राज्यों की भी भूमिका है, लेकिन जो योजना आयोग था इसमें राज्यों की कोई भूमिका नहीं थी, ठीक है। और इसको जो योजना आयोग को हटाया गया इसका भी यही कारण था कि जो राज्यों का सबसे पहला तो कि प्रतिनिधित्व नहीं था बिल्कुल भी, और जो पचास वर्ष पुराना ढांचा इसका बना हुआ था ये वर्तमान की आवश्यकता के अनुरूप भी नहीं था, ठीक है, इसलिए। और ये कॉन्सेप्ट याद रखिएगा कि जो आपका niti aayog है, अगर हम ऐसे बात करें, niti aayog जो है बॉटम टू टॉप पे वर्क करता है, मतलब ये नीचे से ऊपर तक के वर्क करता है। मतलब मान लीजिए यहाँ पे केंद्र सरकार है तो ये नीचे से भी सलाह लेते हैं कि आपके जो क्षेत्र, क्षेत्रीय, अम, एरिया है उसके लिए सलाहकार होंगे, और जितने भी आपके राज्य हैं, टोटल जो अट्ठाईस राज्य हैं उसके मुख्यमंत्री भी इसमें शामिल रहते हैं, उनकी सलाह ली जाती है, कुछ विशेषज्ञ शामिल रहते हैं। तो इसमें आपके niti aayog में, लेकिन योजना आयोग जो था इसका अपोजिट था। योजना आयोग क्या था आपका, ये था टॉप टू बॉटम था, ये ऊपर से नीचे की वर्क करता था। मतलब जो सेंट्रल में बैठे मंत्रिमंडल है इसका सदस्य वही होता था योजना आयोग में, उन्होंने जो डिसीजन ले लिया राज्यों के लिए तो वो फाइनल होता था। पर niti aayog में ऐसा नहीं है, niti aayog सिर्फ सलाह देती है। योजना आयोग में क्या था कि योजना आयोग, अ, वित्त, अ, जितने भी धन का, अ, आवंटन करना था राज्यों को तो वही डिसाइड करता था। लेकिन अब niti aayog के तहत क्या हो गया कि जो, अ, अ, धन का आवंटन करना है वो सिर्फ वित्त मंत्रालय द्वारा किया जाता है। तो ये चीज़ें थी। आगे देखते हैं इसमें क्या है। देखिए यहाँ पे है कि प्रधानमंत्री की अध्यक्षता वाला जो आयोग बनाया गया, ठीक है, तो आयोग सरकार के थिंक टैंक के रूप में कार्य करेगी। ये वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, ये याद रखेंगे कि ये थिंक टैंक का मतलब क्या। थिंक टैंक, थिंक मतलब आपको पता है सोचना, तो ये सलाह देते हैं, थिंक टैंक के रूप में काम करती है ये, और सिर्फ ये सलाह ही देती है और इस कोई इनका डिसीजन फाइनल नहीं होता है। ये बताते हैं कि राज्यों को कौन सी नीति अपनानी चाहिए जिससे कि उसका डेवलपमेंट हो सके।
इसके ऊपर जो आपने पंचवर्षीय योजना पढ़ी थी, पंचवर्षीय योजना के बारे में भी आपको बताया गया था। niti aayog में ऐसा नहीं है, इसमें इन्होंने तीन वर्षीय योजना, सात वर्षीय योजना, बारह वर्षीय योजना इस तरीके से बना रखे हैं। ये इसी के तहत सलाह देते हैं कि आपको तीन वर्ष के लिए कौन सी योजना लानी चाहिए, सात वर्ष के लिए कौन सी लानी चाहिए और बारह वर्ष के लिए कौन सी लानी चाहिए। ये आपका niti aayog के तहत होता है, ठीक है। तो और ये देखिए जो योजना आयोग है, ये लिखा हुआ है पंद्रह अगस्त 2014 को इसे समाप्त करने की घोषणा की गई थी। अभी आपने ऊपर पढ़ा था कि जो niti aayog थी इसी समय उसकी घोषणा की गई थी बनाने की। तो जब नीति आपका आया था तो उसी समय पे इसकी, इसके समापन की घोषणा की गई थी, ठीक है। तो जब ये आएगा तो इसलिए डेट आपको याद रहेगा। आगे देखिए लिखा है इसमें कि भारत में योजना आयोग के संबंध में कोई संवैधानिक प्रावधान नहीं था, ठीक है। पंद्रह मार्च 1950 को केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा पारित प्रस्ताव के द्वारा योजना आयोग की स्थापना की गई थी। योजना आयोग का जो अध्यक्ष था वो प्रधानमंत्री होता था। अभी मैंने आपको बताया कि पंडित जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में ही इसको बनाया गया था। और ये जो बनाया गया था योजना आयोग, ये यूएसएसआर मतलब रसिया से प्रेरित होकर बनाया गया था। तो जो आपका ये योजना आयोग है ये एक सिर्फ क्या है, मंत्रिमंडल की संकल्पना थी, ठीक है। ये सिर्फ मंत्रिमंडल की संकल्पना थी आपकी योजना आयोग। लेकिन जो niti aayog है उसमें आपके राज्यों के प्रधानमंत्री, केंद्र शासित जो प्रदेश हैं वहाँ के उपराज्यपाल भी शामिल होते हैं और जो आपके विशिष्ट सलाहकार होते हैं उनको भी इसमें शामिल किया जाता है। प्रधानमंत्री इसके अध्यक्ष होते हैं और प्रधानमंत्री चाहें तो कुछ विशेषज्ञों को भी इसमें मनोनीत कर सकते हैं इसकी, इसके सदस्यों के रूप में, ठीक है। आगे देखते हैं, देखिए यहाँ पे है कुछ चीज़ें आपकी कि जो niti aayog है उसकी संरचना में क्या-क्या होता है। अभी आपको बताया गया कि जो उसके अध्यक्ष होंगे वो प्रधानमंत्री होंगे, तो प्रेजेंट टाइम में नरेंद्र मोदी जी हैं। अगला है आपके उपाध्यक्ष राजीव कुमार हैं, ठीक है। पूर्णकालिक सदस्य में देख लीजिए वी के पाल हैं, तो और ये हैं वी के सारस्वत एवं प्रोफेसर रमेश, ठीक है। पदेन जो सदस्य हैं अमित शाह गृह मंत्री हैं और निर्मला सीतारमण, राजनाथ सिंह और नरेंद्र सिंह तोमर, तो ये इनके पदेन सभापति हैं। और विशेष जो आमंत्रित, मतलब मैंने भी आपको बताया कि कुछ इसमें विशेष सलाहकार लोग को भी लिया जा सकता है। तो देखिए यहाँ पे है नितिन गडकरी, पीयूष गोयल, थावर चंद गहलोत और राव इंद्रजीत सिंह, ठीक है। अगला आप देख रहे हैं इसमें लिखा है अधिशासी परिषद जो है आपका गवर्निंग काउंसिल के अन्य सदस्य हैं सभी राज्यों के मुख्यमंत्री और केंद्र शासित प्रदेशों के जो हैं आपके कौन है, उपराज्यपाल। ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, ये पहले उसमें योजना आयोग में नहीं था। और मुख्य कार्यकारी अधिकारी कौन है, अभिकांत, अभिकांत हैं, ठीक है, अमिताभ कांत, ठीक, ध्यान रखेंगे। आगे इसमें और समझते हैं।
देखिए यहाँ पर है योजना आयोग जो है, अभी आपको बताया गया था कि जो योजना आयोग है वो निर्माण के लिए देखिए नीचे से की ओर दृष्टिकोण अपनाता है, ऊपर से नीचे की ओर। इसका मतलब क्या है, जो योजना आयोग है ऊपर से नीचे की ओर, ठीक है, इस तरीके से अपनाता है। ये नीचे बॉटम है, ऊपर टॉप है आपका, तो टॉप टू बॉटम का कॉन्सेप्ट किसका है, योजना आयोग का है। और यहीं पर बात करें बॉटम टू टॉप की बात करें, नीचे से ऊपर की बात करेंगे जब, तो ये कौन सा कॉन्सेप्ट अपनाता है, ये niti aayog अपनाती है। ये यहाँ पे लिखा हुआ है, तो ये याद रखेंगे। आगे देखिए, देखिए यहाँ पे ये इम्पोर्टेंट है, जहाँ जो वित्त आवंटन है, ठीक है, वित्त आवंटन जो है, जहाँ वित्त आवंटन में योजना आयोग की प्रमुख भूमिका थी। जब योजना आयोग था तो जो वित्त आवंटन, जो धन का आवंटन होना रहता था राज्यों को, उसका डिसीजन योजना आयोग लेती थी। वहीं पर लेकिन जब से niti aayog आई है तो सलाहकारी संस्था के रूप में कार्य करती है, न कि वित्त आवंटन करती है। वित्त आवंटन करने का काम वित्त मंत्रालय ही करती है सिर्फ। याद रखेंगे कि जो वित्त मंत्रालय है, मंत्रालय niti aayog के लिए काम करती है। तो ये, ये इसमें मोस्ट इम्पॉर्टेंट दोनों में अंतर है कि जो आपका top to bottom, bottom to top वाले कॉन्सेप्ट को ध्यान रखेंगे, और वित्त आवंटन के लिए योजना आयोग ही प्रमुख थी, लेकिन niti aayog में ऐसा नहीं है। niti aayog के लिए वित्त मंत्रालय डिसीजन लेती है। और इसमें आपको भी बताया गया कि इसमें राज्यों के, अ, मुख्यमंत्री और केंद्र शासित प्रदेश के जो राज्यपाल हैं उनकी भी भूमिका होती है। तो जो मेन niti aayog का काम है, इसका काम क्या है, सामाजिक व आर्थिक मुद्दों पर सरकार को सलाह देने का काम करती है, ताकि सरकार ऐसी योजनाओं का निर्माण कर सके जिससे लोगों का हित हो सके। तो याद रखेंगे जो आपका niti aayog है वो केवल क्या है, niti aayog आपकी केवल स-, सलाहकारी एक संस्था है, ना कि आपका कोई वो डिसीजन लेती है फाइनल। इसमें म-, अब उपराज्यपाल केंद्र शासित प्रदेशों के और, अ, इसमें आपके <clears throat> जो होते हैं मुख्यमंत्री अ, प्रत्येक राज्य के भी शामिल होते हैं। तो ये थी कुछ इम्पॉर्टेंट बातें niti aayog और योजना आयोग के बारे में। यहाँ से आपके एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो के साथ हम फिर उपस्थित होंगे। तब तक के लिए टेक केयर, बाय।